नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। आज के मुख्य समाचार। प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक आयोजित। मंत्रिमंडल की बैठक में अग्निवीरों को नौकरी सुनिश्चित करने का निर्णय। जलशक्ति विभाग में 3,970 पैरा वर्कर रखने को स्वीकृति प्रदान। पंचायती राज विभाग में पंचायत सचिवों के तीन सौ नवासी पद सीधी भर्ती द्वारा अनुबंध आधार पर भरने को मंजूरी प्रदान। विभिन्न छात्रवृत्ति योजनाओं की छात्रवृत्ति दर बढ़ाने को स्वीकृति प्रदान। और अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में आज आयोजित प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक में निर्णय लिया गया कि राज्य सरकार अग्निवीरों को नौकरियाँ सुनिश्चित करेगी। बैठक में जलशक्ति विभाग की पैरा वर्कर नीति के अनुसार राज्य भर में विभाग की योजनाओं के लिए विभाग में 3,970 पैरा वर्कर, 1,146 पैरा पंप ऑपरेटर, 480 पैराफिटर और 2344 मल्टीपर्पज वर्कर को मानदेय आधार पर छह घंटे प्रतिदिन काम पर रखने को स्वीकृति प्रदान की गई। मंत्रिमंडल ने पंचायती राज विभाग में पंचायत सचिवों के तीन सौ नवासी पदों को कर्मचारी चयन बोर्ड के माध्यम से सीधी भर्ती द्वारा अनुबंध आधार पर भरने को मंजूरी प्रदान की। मंत्रिमंडल ने पंचायती राज विभाग में तकनीकी सहायक के 124 पद सृजित करने और कर्मचारी चयन बोर्ड के माध्यम से सीधी भर्ती द्वारा 40 पद अनुबंध आधार पर भरने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने नवगठित ग्राम पंचायतों में चयन समिति के माध्यम से ग्राम रोजगार सेवकों के 124 पदों को भरने की भी स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने राज्य कर एवं आबकारी विभाग में पुलिस कर्मियों के तिहत्तर पद सृजित कर भरने की अनुमति प्रदान की ताकि आबकारी, एनडीपीएस और अन्य नियामक कानूनों को प्रभावी रूप से लागू किया जा सके। इससे न केवल सरकारी राजस्व में बचत होगी बल्कि नशीली दवाओं के खतरे से निपटने के लिए सरकार की प्रतिबद्धता और मजबूत होगी। मंत्रिमंडल ने प्रदेश सरकार में सेवाएँ प्रदान कर रहे बेंचमार्क दिव्यांगता वाले व्यक्तियों को पदोन्नति आधार पर भरे जाने वाले पदों में चतुर्थ श्रेणी में चतुर्थ श्रेणी से तृतीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी में तथा तृतीय श्रेणी से द्वितीय श्रेणी, द्वितीय श्रेणी में और द्वितीय श्रेणी से प्रथम श्रेणी के सबसे निचले सोपान पर पदोन्नति के लिए कुल कैडर क्षमता के रिक्त पदों में चार प्रतिशत आरक्षण प्रदान करने को भी स्वीकृति प्रदान की। हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर द्वारा परीक्षाओं का स्वतंत्र और निष्पक्ष संचालन सुनिश्चित करने के लिए मंत्रिमंडल ने निर्णय लिया कि हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर द्वारा आयोजित भर्ती व परीक्षाओं को विश्वविद्यालय व बोर्ड में हिमाचल प्रदेश अनाचार अभ्यास रोकथाम या अन्य निर्दिष्ट परीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी के पूर्व समीक्षा के अधीन लाया जाएगा।
मंत्रिमंडल ने जिला कांगड़ा की तहसील जयसिंहपुर के अंतर्गत जालग में क्षेत्र के लोगों की सुविधा के लिए नई उप तहसील खोलने को अनुमति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश विधवा पुनर्विवाह नियम 2013 में संशोधन कर वर्तमान में दंपति को दिए जाने वाले अनुदान को पचास हजार रुपए से बढ़ाकर पैंसठ हजार रुपए करने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए 60 करोड़ रुपए की नकद ऋण सीमा प्राप्त करने के लिए हिमाचल पथ परिवहन निगम के पक्ष में राज्य सरकार की नो डिफॉल्ट गारंटी के नवीनीकरण को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने कम ब्याज दर पर नगद ऋण सीमा का लाभ उठाने के लिए हिमाचल प्रदेश वन विकास निगम के पक्ष में राज्य सरकार की गारंटी राशि 10 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 30 करोड़ रुपए करने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने शिमला जिला के रामपुर में राजकीय उच्च विद्यालय सनारसा को राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में स्तरोन्नत करने तथा आवश्यक पदों को सृजित करने व भरने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय बिहानी में विज्ञान की कक्षाएँ आरंभ करने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने चंबा जिला के डलहौजी क्षेत्र में राजकीय उच्च विद्यालय ग्रेंगर को वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय, राजकीय माध्यमिक विद्यालय मंगलेरा, जुटराहन और लदेड़ को राजकीय उच्च विद्यालय तथा राजकीय प्राथमिक विद्यालय चाना को राजकीय माध्यमिक विद्यालय में स्तरोन्नत करने के साथ साथ विभिन्न श्रेणियों के तेईस पदों को सृजित कर उन्हें भरने की अनुमति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला में मंत्रिमंडल ने मंडी जिला में राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय थाची में वाणिज्य की कक्षाएँ तथा राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय प्रेसी और चाहका डोहरा में विज्ञान नॉन मेडिकल की कक्षाएँ आरंभ करने के साथ साथ विभिन्न श्रेणियों के सात पदों को सृजित कर उन्हें भरने की अनुमति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के शहीद के सम्मान में जिला लाहौल स्पीति के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय सिसु का नाम शहीद हवलदार तेंजिन फुंचोक राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय सिसु रखने को अपनी स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला के राजकीय महाविद्यालय बलद्वाड़ा में विज्ञान की कक्षाएँ आरंभ करने एवं विभिन्न श्रेणियों के दस पदों के सृजन एवं इन्हें भरने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने विभिन्न छात्रवृत्ति योजनाओं की छात्रवृत्ति दर बढ़ाने को अपनी स्वीकृति प्रदान की। इसमें महर्षि वाल्मीकि छात्रवृत्ति योजना के तहत छात्रवृत्ति नौ हजार रुपए से बढ़ाकर अठारह हजार रुपए प्रतिवर्ष करने, जमा दो कक्षा उत्तीर्ण कर चुके विद्यार्थियों के लिए इंदिरा गांधी उत्कृष्ट छात्रवृत्ति योजना की राशि दस हजार रुपए से बढ़ाकर अठारह हजार रुपए प्रतिवर्ष, कल्पना चावला छात्रवृत्ति योजना की राशि पंद्रह हजार रुपए से बढ़ाकर अठारह हजार रुपए प्रतिवर्ष, अनुसूचित जाति के छात्रों को डॉक्टर अंबेडकर मेधावी छात्रवृत्ति योजना के तहत मिलने वाली राशि बारह हजार रुपए से बढ़ाकर अठारह हजार रुपए प्रतिवर्ष करने को स्वीकृति प्रदान की गई।
अन्य पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों को डॉक्टर अंबेडकर मेधावी छात्रवृत्ति योजना के तहत मिलने वाली छात्रवृत्ति राशि दस हजार रुपए से बढ़ाकर अठारह हजार रुपए प्रतिवर्ष, स्वामी विवेकानंद उत्कृष्ट छात्रवृत्ति योजना की राशि दस हजार रुपए से बढ़ाकर अठारह हजार रुपए, राष्ट्रीय भारतीय सैन्य महाविद्यालय छात्रवृत्ति को बीस हजार से बढ़ाकर चौबीस हजार रुपए प्रतिवर्ष, सैनिक स्कूल सुजानपुर टिहरा छात्रवृत्ति को सभी विद्यार्थियों के लिए अठारह हजार प्रतिवर्ष, विभिन्न युद्धों एवं अभियानों के दौरान शहीद, दिव्यांग, सशस्त्र बल कर्मियों के बच्चों को वित्तीय सहायता की राशि अठारह हजार रुपए प्रतिवर्ष करने और आईआरडीपी व बीपीएल छात्रवृत्ति योजना का नाम मुख्यमंत्री विद्यार्थी कल्याण योजना करने तथा इसके तहत मिलने वाली राशि को पंद्रह सौ रुपए से बढ़ाकर छह हजार रुपए प्रतिवर्ष करने को अपनी स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने स्वास्थ्य सुरक्षा एवं नियामक निदेशालय में तकनीकी सहायक रेडिएशन सेफ्टी के दो पदों को सृजित करने की स्वीकृति प्रदान की। बैठक में जिला कांगड़ा के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय टांडा में रेडियोग्राफर के चार पदों को सृजित कर अनुबंध आधार पर भरने की मंजूरी प्रदान की। मंत्रिमंडल ने सिरमौर जिला की ग्राम पंचायत अजोली के गांव नरीवाला में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने तथा आवश्यक पदों के सृजन एवं उन्हें भरने की स्वीकृति प्रदान की। बैठक में शिमला जिला के रामपुर बुशहर स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत कर विभिन्न श्रेणियों के पांच पदों के सृजन एवं इन्हें भरने की स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने सोलन जिला के नालागढ़ तहसील के अंतर्गत स्वास्थ्य उपकेंद्र पंचेहरा को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत कर विभिन्न श्रेणियों के तीन पदों के सृजन एवं इन्हें भरने की स्वीकृति प्रदान की। बैठक में चंबा जिला के अंतर्गत स्वास्थ्य उपकेंद्र सूरल और क्रियोनी को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत कर आवश्यक पदों को सृजित कर भरने को मंजूरी प्रदान की। मंत्रिमंडल ने जिला सोलन की तहसील रामशहर के डोली में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने एवं विभिन्न श्रेणियों के तीन पदों के सृजन तथा इन्हें भरने की स्वीकृति प्रदान की। बैठक में हमीरपुर जिला के धनेटा स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत कर आवश्यक पदों के सृजन एवं इन्हें भरने की स्वीकृति प्रदान की गई। बैठक में चंबा जिला की चुराह तहसील के कोहल और देहग्रां में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने एवं इन संस्थानों के संचालन के लिए विभिन्न श्रेणियों के छह पदों के सृजन और भरने की स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने सिरमौर जिला की ग्राम पंचायत भटनवाली स्थित किशनपुरा में नया आयुर्वेदिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने और विभिन्न श्रेणियों के तीन पदों को सृजित कर भरने की अनुमति प्रदान की।
मंत्रिमंडल ने जिला कांगड़ा के सोलह विधानसभा क्षेत्र के गाँव मुंडी एवं भैरघाट में नया आयुर्वेदिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने तथा विभिन्न श्रेणियों के छह पदों को सृजित कर भरने को अनुमति प्रदान की। बैठक में जिला मंडी के ग्राम पंचायत कलहणी के सराची में नया आयुर्वेदिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने तथा तीन पदों को सृजित कर भरने को अनुमति प्रदान की गई। मंत्रिमंडल ने आईजीएमसी शिमला और अटल चिकित्सा सुपर स्पेशलिटी संस्थान चमियाना में सीधी भर्ती के माध्यम से सहायक प्रोफेसर्स के छह पद भरने को स्वीकृति प्रदान की। बैठक में हमीरपुर जिला के नादौन विधानसभा क्षेत्र में जल शक्ति विभाग का नया मंडल खोलने एवं विभिन्न श्रेणियों के तेरह पदों के सृजन एवं भरने की मंजूरी प्रदान की गई। मंत्रिमंडल ने बाढ़ नियंत्रण उपमंडल अंब को कर्मचारियों और आधारभूत ढांचे सहित जलशक्ति मंडल अंब में विलय करने को स्वीकृति प्रदान की। बैठक में चंबा जिला के जल शक्ति मंडल चंबा के अंतर्गत साहू में एक नया जल शक्ति उपमंडल खोलने तथा विभिन्न श्रेणियों के चार पदों के सृजन एवं इन्हें भरने को मंजूरी प्रदान की गई। मंत्रिमंडल ने हमीरपुर जिला में जल शक्ति मंडल भोरंज के सुचारू संचालन एवं लोगों की सुविधा के लिए इसके पुनर्गठन को स्वीकृति प्रदान की। बैठक में मंडी जिला के जल शक्ति उपमंडल करसोग के अंतर्गत काओ में नया जल शक्ति अनुभाग खोलने को स्वीकृति प्रदान की गई। बैठक में जिला सिरमौर के ददाहू तहसील के गाँव बेछर का बाग और रेणुका विधानसभा क्षेत्र के धरतीधार में नए राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान खोलने तथा विभिन्न श्रेणियों के 27 पदों को सृजित कर भरने को स्वीकृति प्रदान की। बैठक में जवाहरलाल नेहरू राजकीय अभियांत्रिकी महाविद्यालय सुंदरनगर में बीटेक कंप्यूटर विज्ञान एवं अभियांत्रिकी तथा एमटेक नागरिक अभियांत्रिकी आरंभ करने तथा विभिन्न श्रेणियों के बारह पदों को सृजित कर भरने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने जिला कुल्लू के कुल्लू विधानसभा क्षेत्र के जरी में जिला सोलन के राम शहर तहसील के कुवारण, जिला मंडी के सराज विधानसभा क्षेत्र में गाड़ा कृष्णी में शाहपुर विधानसभा क्षेत्र की उप तहसील हरचकिया में नए राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान खोलने को अनुमति प्रदान की। बैठक में जिला मंडी के राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान चचियोट में कढ़ाई एवं बेल्टर के नए ट्रेड आरंभ करने तथा विभिन्न श्रेणियों के चार पदों को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने कृषि एवं बागवानी क्षेत्र में नवाचार एवं अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए राज्य के कृषि एवं बागवानी विश्वविद्यालयों में प्रत्येक को पाँच करोड़ रुपए की अनुसंधान निधि उपलब्ध करवाने को स्वीकृति प्रदान की। बैठक में हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से सीधी भर्ती से पुलिस विभाग में उप निरीक्षक के 30 पदों 20 पुरुष एवं 10 महिला को भरने की अनुमति प्रदान की।
मंत्रिमंडल ने नियोजित एवं व्यवस्थित तरीके से विकास को विनियमित करने के लिए सोलंग विशेष क्षेत्र को अटल टनल के साउथ पोर्टल तक बढ़ाने को स्वीकृति प्रदान की। बैठक में जिला सोलन के नालागढ़ तहसील के ग्राम मौजना बीड़ पलासी में Messrs RKV spirits private limited के पक्ष में आशय पत्र को 31 जुलाई 2023 तक बढ़ाने को स्वीकृति प्रदान की गई। मंत्रिमंडल ने जिला मंडी के सुंदरनगर तहसील स्थित आयुर्वेदिक स्वास्थ्य केंद्र पुराना बाजार को 10 बिस्तर क्षमता के आयुर्वेदिक अस्पताल में स्तरोन्नत करने तथा विभिन्न श्रेणियों के पाँच पदों को सृजित कर भरने को अनुमति प्रदान की गई। इस अस्पताल में पंचकर्मा की सुविधा भी आरंभ की जाएगी। मंत्रिमंडल ने पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी के सम्मान में कांगड़ा जिला के राजकीय महाविद्यालय नोहरा का नाम बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी राजकीय महाविद्यालय नोहरा करने को अपनी स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने चंबा जिला के बनीखेत में राजकीय महाविद्यालय खोलने और विभिन्न श्रेणियों के 18 पदों को सृजित कर भरने को भी स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने कांगड़ा जिला के राजकीय महाविद्यालय लंच में विज्ञान कक्षाएँ आरंभ करने और सहायक प्राध्यापकों के नौ पदों को सृजित कर भरने की स्वीकृति प्रदान की। बैठक में खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले विभाग में विधिक माप विज्ञान में मैनुअल सहायकों के आठ पदों को अनुबंध आधार पर सीधी भर्ती के माध्यम से भरने को भी स्वीकृति प्रदान की गई। मंत्रिमंडल ने जिला लाहौल स्पीति में नए स्तरोन्नत किए गए विकास खंड उदयपुर में विभिन्न श्रेणियों के आठ पदों को भरने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने नगर विकास खंड की नौ ग्राम पंचायतों को सुनियोजित विकास सुनिश्चित करने के दृष्टिगत कुल्लू विकास खंड में शामिल करने की स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने ऊना जिला के कुटलैहड़ विधानसभा क्षेत्र में पंचायती राज विभाग के अंतर्गत जिला परिषद संवर्ग के तहत कार्यकारी अभियंता का मंडल खोलने और विभिन्न श्रेणियों के बारह पद सृजित कर भरने को भी अपनी स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने डॉक्टर वाई एस परमार उद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय नौणी के अंतर्गत आने वाले विभिन्न महाविद्यालयों के लिए विभिन्न श्रेणियों के 11 पद सृजित कर भरने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला के राजकीय माध्यमिक विद्यालय बहलीधार और थाज कुठेड़ को स्तरोन्नत करने सहित विभिन्न श्रेणियों के आठ पद सृजित कर भरने की स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने विभिन्न स्कूलों में आउटसोर्स आधार पर नियुक्त आईटी शिक्षकों के मानदेय में 1 अप्रैल 2022 से एक हजार रुपये प्रति माह की वृद्धि करने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने कांगड़ा जिला के सुघ भटोली में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने और विभिन्न श्रेणियों के पद सृजित कर भरने का निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने कुल्लू जिला के रोहाड़ीधार, डीम और डुग्गा में स्वास्थ्य उपकेंद्र खोलने और विभिन्न श्रेणियों के पद सृजित कर भरने का निर्णय लिया।
मंत्रिमंडल ने कांगड़ा जिला के सांबा और सेंडू में नए स्वास्थ्य उपकेंद्र खोलने और विभिन्न श्रेणियों के पद सृजित कर भरने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने कांगड़ा जिला की ग्राम पंचायत हटवास तथा मंडी जिला की छतरी उप तहसील के बैठवा गाँव में स्वास्थ्य उपकेंद्र खोलने और विभिन्न श्रेणियों के पद सृजित कर भरने की स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बाली चौकी के अंतर्गत प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र थाची में बिस्तर क्षमता बढ़ाकर 10 बिस्तर करने और इंडोर सुविधाएँ शुरू करने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने लंबलू में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भोटा को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत करने का निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने कुल्लू जिला की ग्राम पंचायत सिराज के दीमन चाहड़ी में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने ऊना जिला में 15 बिस्तर क्षमता के नागरिक अस्पताल बंगाणा तथा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र थानाकला में विभिन्न श्रेणियों के 16 पदों को भरने की स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने चंबा जिला के लंबाना डेरा, टापर, चित्रकूट और नड्डल में स्वास्थ्य उपकेंद्र खोलने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने सोलन जिला के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र नालागढ़ को 100 बिस्तर क्षमता के नागरिक अस्पताल में स्तरोन्नत करने तथा विभिन्न श्रेणियों के पद सृजित कर भरने का भी निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने ऊना जिला में 30 बिस्तरों वाले सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र दौलतपुर चौक को 50 बिस्तर क्षमता के सीएचसी में स्तरोन्नत करने और विभिन्न श्रेणियों के 19 पद सृजित कर भरने का निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र लपियाना को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत करने का निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने सोलन जिला के ईएसआई अस्पताल परवाणु में डॉक्टरों के छह पद सृजित करने का भी निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने सिरमौर जिला के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कुंडिया को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत करने और विभिन्न श्रेणियों के चार पद सृजित कर भरने का निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने सिरमौर जिला के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कामरो को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत करने और विभिन्न श्रेणियों के तीन पद सृजित कर भरने का भी निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने कुल्लू जिला के दियार में स्वास्थ्य उपकेंद्र खोलने और सोलन जिला के स्वास्थ्य उपकेंद्र मानपुरा को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत करने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला के कटोला में राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान खोलने और विभिन्न श्रेणियों के तेरह पद सृजित करने का निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला के राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान करसोग में इलेक्ट्रीशियन, मैकेनिक, मोटर व्हीकल एवं प्लम्बर के नए ट्रेड आरंभ करने का भी निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला के राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान कोटली में प्लम्बर, टेक्नीशियन, मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के नए ट्रेड आरंभ करने का भी निर्णय लिया। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel IPR Himachal, follow करें Twitter at DPRHP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh. Visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in Dot in. इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।